Next question, it says uh, motor car is going due north at a speed of 50 kilometer per hour. It makes a 90 degree left turn without changing the speed. सवाल है change in velocity of the car is about, option है 50 kilometre per hour towards west, 70 kilometre per hour towards south west, या फिर टुवर्ड्स नॉर्थ वेस्ट, या फिर जीरो। नाउ इस सवाल को अगर हम देखें तो सिचुएशन ये है कि जो आपकी कार है वो पहले 50 किलोमीटर पर आवर से ऐसे करके 50 किलोमीटर पर आवर से नॉर्थ जा रही है। उसके बाद कार ने आपका 90 डिग्री का टर्न लिया है, इट लेफ्ट टर्न, तो इससे ऐसे जाते जाते लेफ्ट टर्न इस डायरेक्शन में ये टर्न लिया है, 50 किलोमीटर पर आवर ही इसकी स्पीड रहेगी। हमें यहाँ पे बताना है चेंज इन वेलोसिटी कितनी होएगी। नाउ ऐसे सवालों को, ये आपका ओ वेक्टर है, ये ओरिजिन है, ये ए वेक्टर है, बी वेक्टर, ऐसे सवालों को मेरी हमेशा सलाह होती है कि आप वेक्टर फॉर्म में सॉल्व करें। सो आपकी जो वेलोसिटी है इसको हम वी वन कह सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं 50 आई कैप, ये ऊपर की डायरेक्शन में। ये अगर वी टू देखेंगे तो आपकी वी टू जो आ जाएगी, वी टू आ जाएगी आपकी minus fifty J cap. Now इससे हम ये कह सकते हैं जो आपकी चेंज इन वेलोसिटी आएगी, सो डेल्टा वी आपकी change in velocity will be equal to final velocity minus initial velocity in vector form. So this will be equal to V two minus V one, V two यानी कि minus fifty J cap minus fifty I cap. Now ये बात अपने को पता है माइनस आई कैप और माइनस जे कैप है, ये तो आपकी वैल्यू हो गई। माइनस आई कैप और माइनस जे कैप है तो ये आपकी इस डायरेक्शन में डेल्टा वी ये आएगा आपका vector minus I cap minus J cap, यहाँ डायरेक्शन होएगा। नाउ इसकी अगर मैग्नीट्यूड की बात करें, सो डेल्टा वी का जो मैग्नीट्यूड आएगा, डेल्टा वी का magnitude that will be equal to under root of 50 square plus 50 square, so that will be 50 root two, यहाँ पे इसकी वैल्यू रखेंगे तो ये आ जाएगा 50 मल्टीप्लाइड बाय रूट टू होता है आपका 1.4। सो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका 70 किलोमीटर पर आवर ये वैल्यू आ जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number B 70 kilometre per hour towards south west, ये जो आपकी डायरेक्शन है that would be the right answer.